हाव रू फीक्स वान प्लस एट प्रो डबल टैप टू लोग ऑप्शन नोट शोविंग प्रॉब्लम नमस्कार दोस्तों तो अगर आप सभी का तिकराच यूटूब चैनल पर तो दोस्तों आज की इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कैसे आप जो है अपने वान प्लस क के डिवास में डबल टैप टू लोग ऑप्शन नोट शोविंग प्रॉब्लम सॉल्व कैसी कर सकते हैं तो दोस्तों अगर आपको डबल टैप लोग का ओप्शन दिखाई नहीं और अपने मोबाइल पे आपके मोबल पे डबल टैप टू लोग का ऑप्शन नहीं है तो कैसे आप problem solve कर सकते हैं कैसे आप उस setting को set कर सकते हैं यह मैं आपको इस वीडियो पर şunu आप बताने वाला हूं ठीक है वीडियो को आं तक देखें जो भी सेटिंग है आप कोई है मैं आपको शो करके बताओंगा जो भी solution पर आपको लिंक मिल जाएगा किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें ट्विटर पर फॉलो करके मेसेज कर सकते तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं तो सबसे पहले तो दोस्तों आपको यहाँ पर क्या करना है अब दोस्तों आपने मोबाइल को रिश्टार्ट कीजिए उसके बाद आई है सेटिंग ठीक है सेटिंग पर जाके दोस्तों आपको एक ही सॉलुशन करना है vaudeo software को update system पर जाये update देंगए अपडेट देटेंग किसे सिस्टेम अपडेट कीजिए ठीक है जैसे ही दोस्तों सिस्टेम update होगा आपको आपका setting वापस मिल जाएगा और आपका सारे problem आप जाएगा लेकिन यह जो सेटिंग है double Tab to Lock यह setting में कहाँ पर तो यह setting दोस्तों आपको home screen setup में मिलेगा उसके लिए आपको screen पर पिंच करना है या तो फिर आपको screen के empty space पर press करके रखने अपने उंगली को उसके बार home screen setting पर जाए और यह से इनेबल कर सकते हैं double tap to lock और यह setting दोस्तों सिर्फ और सिर्फ होम स्क्रीन पे यहाँ पे काम करेगा इसको इनिबल करके रखिए कई भी एमटी स्पेस पर डबल टेप करें आपकी होम क्रीन लोक हो जाएगा ठीक है तो इस तरिये से आप एस सेटेंग को फोलो कर सकते और अपना प्राब्लिम को भी फिक्स कर सकते अब राचिंग